आइए दोस्तों, आज मैं आप लोगों के साथ वेज paneer fried rice की रेसिपी शेयर करते हैं। बहुत ही जल्दी बन जाता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हम paneer पीसेस ले लिए और उसमें काली मिर्च और लाल मिर्च पाउडर डाल के इसको मैरिनेट करके रखें। और हम अब कढ़ाई में ऑयल ले लेंगे। ऑयल को अच्छी तरह से गर्म होने देंगे और paneer पीसेस डाल के लाल लाल करके फ्राई कर लेंगे। देखिए, इस तरह से लाल लाल करके फ्राई कर लेना है paneer को। और सेम ऑयल में हम अब गार्लिक पेस्ट डाल देंगे। गार्लिक पेस्ट को भी हमें लाल करके फ्राई करना है ताकि इसका कच्चापन निकल जाए। और इसके बाद हम इसमें प्याज का पेस्ट डालेंगे। आप इसमें प्याज छोटे छोटे टुकड़े में काट के भी डाल सकते हैं। और इस प्याज को भी हम एकदम लाल करके फ्राई कर लेंगे। जब हमारा प्याज अच्छी तरह से लाल होके फ्राई हो जाए, तब हम इसमें शिमला मिर्च डाल देंगे। छोटे छोटे टुकड़ों में काट के रखी हूँ, देखिए। शिमला मिर्च को भी अच्छी तरह से फ्राई करना है। और फिर इसमें हम एक टमाटर डाल देंगे। टमाटर को भी छोटे छोटे टुकड़ों में काट के रखी हूँ। ये टमाटर भी इसमें सॉफ्ट होने देंगे थोड़ा। जब अच्छी तरह से फ्राई हो जाए तब हम इसमें paneer जो मैं फ्राई करके रखी थी वो paneer मिला दी। और फिर मैं इसमें चावल पहले से ही बना के रखी थी, वो चावल मैं इसमें मिला दूँगी। और चावल मिलाने के बाद इसमें हम सोया सॉस डाल देंगे और चिली टमाटो सॉस भी डाल देंगे इसमें। और इसके बाद हमें चावल को बहुत अच्छी तरह से फ्राई करना है। और फ्राई होने के बाद हम इसमें काली मिर्च पाउडर और नमक स्वाद अनुसार डाल देंगे। नमक थोड़ा टेस्ट के अनुसार डालिएगा क्योंकि सोया सॉस में भी नमक होता है। देखिए हमारा vegetable paneer fried rice ready हो गया खाने के लिए। अब हम इसको एक प्लेट में निकाल ले रहे हैं। तो आप गरम गरम परोसिए। vegetable paneer fried rice खाने में बहुत ही मज़ेदार बना है। आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा और हम इसका इंग्रेडिएंट्स एकदम लास्ट में दिखा रहे जो आप देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, चलिए मिलते हैं एक नए वीडियो में, एक नए।